हेलो फ्रेंड में जनामित्तल आज आपके लिए एक ये प्यारा सा बेबी हुडीज लेकर आई हूँ हम जैसे बेबी सूट बनाते हैं तो हमारा मन करता हैं कि हम बेबी सूट में हुड बनाए क्योंकि छोटे बच्चों को कैप पहनने में बहुत प्रोब्लम होती है वो बार-बार कैप को उतार देते हैं और ये जो हुड है ये उनसे उतरता नहीं है क्योंकि ये इसमें जोट होता है और आजकल हुड का ट्रेंड भी बहुत है इसलिए मेरे पास काफी फ्रेंड्स की रिक्वेस्ट आई है कि मैं उनको बेबी सूट में हुड बनाना सिखाओं मैं आपको एक बेबी सूट में बता रही हूँ आप चाहें तो इसे बड़े स्वेटर में गल्स टोप में इसी स्टाइल से आप किसी में भी इस तरह हुड बना सकती है ये देखिए आपको दिखाने के लिए मैंने सेंपल तयार किया है इसमें मैंने ये एक साल के बच्चे के लिए बनाया है और इसमें मैंने back में 70 फंदे डाले है और front के दोनों pieces में 40-40 फंदे डाले है ये मैंने इसमें हलका सा एक simple design डाला है ये तो मैंने, मैं आपको दिखा रही हूँ, ये मैंने single color में बनाया है ये देखिए, ये मैंने single color में बनाया है baby suit लेकिन आप इसे चाहें, तो यही वाला design हम double में या triple color में भी डाल सकते हैं देखिए, ये मैंने आपको दिखाने के लिए एक triple color का sample तयार किया है अगर हम यही वाला design triple color में डालना चाहते हैं इसमें आप 4 color, 5 color, कितने भी color use कर सकते हैं और आप चाहें तो double color में बना सकते हैं मैं आपको सबसे पहले ये design बनाना बताती हूँ मैं पूरा measurement बता रही हूँ बैक में हमने 70 फंदे डाले यहाँ पर यह हमने बैक है, बैक में 70 फंदे डाले है उसकी बाद हमने 10 सलाई का border बनाया है front के दोनों pieces में हमने 40-40 फंदे डाले हैं क्योंकि यहाँ पर हमें 7-7 फंदे की बटन पट्टी बनानी है आप इसकी बाद हमें ये design डालना है मैं आपको design बताती हूँ कि कैसे बनीगा अगर आप ये देखिए, मैंने ये triple color में बनाया है और ये वाला single color में अगर आप इसको 3 color में डालना चाहती है तो हम ऐसे डालेंगे देखिए, पहले हमने 4 सलाई बिल्कुल plane की है इसमें भी बीच में ये ये वाली 4-4 सलाई plane हो रखी है यहाँ पार, सारे में 4-4 सलाई plane हो रखी है उसकी बाद ये देखिए हमने blue design डाला है तो इस बाद नीचे mazenta है तो हमारा mazenta का number है आप ये देखिए, हमने इसमें यहाँ ये वाले दो फंदों में blue में design डाला हुआ है तो इस बार, जिन blue में हमने design डाला था वो वाले plane करने है और जो plane पट्टी नजर आ रहे है ये वाली white की पूरी यहाँ पर हम design डालेंगे यानि कि ये वाले फंदे mazenta आएंगे ये white, ये mazenta, ये white ये opposite हो जाएंगे यानि कि शुरू के दो फंदे हमारे ये जो white है ये white थे blue के बराबर में तो इस बार, ये वाले हमारे mazenta आएंगे अगर आप design double color या triple color में डाल रही है या multi में डाल रही है तो आपको ये, उल्टी सलाई से design शुरू करना है इस चीज का ध्यान रखिएगा अगर सीधी सलाई में design शुरू करेंगे दूसरा color start करेंगे तो फिर आपको उल्टा नजर आएगा और वो अच्छा नहीं लगेगा ये हमारे wrong side है, उल्टी side है हम इधर से design आएगे शुरू के दो फंदे हम मजेंटा करेंगे एक, दो एक चीज और है कि ये single धागे की बुनाई है दो हमने बुन लिए उल्टे अब हमने दो ये वाले उतार लिए ऐसे क्योंकि इन दो में हमने पहले बुनाई डाली थी फिर से हमने दो फंदे मजेंटा बुने और दो फंदे उतार लिए फिर से हमने दो मजेंटा बुने और दो फंदे उतार लिए हम ऐसे ही पूरी सलाई बुनते रहेंगे दो मजेंटा और दो भाइट वाले उतार लेंगे अब हमारी ये सीधी सलाई आ गई है सीधी सलाई भी हमारी सेम रहेगी यानि कि हम मजेंटा को बुनेंगे ऐसे और धागा पीछे करके वाइट वालों को उतार देंगे धागा आगे करेंगे दो उल्टे बुनेंगे और धागा पीछे करके वाइट वाले उतार देंगे हमारी पूरी सलाई ऐसे ही रहेगी ये देखिए हमारी सलाई हो गई है अब हमारी उल्टी सलाई है फिर से वही पैटरन रहेगा यानि के हमारे दो उल्टे मजेंटा दो उल्टे रहेंगे और वाइट वाले उतार देंगे मजेंटा दो उल्टे रहेंगे और वाइट वाले उतार देंगे ऐसे ही हमें चार सलाई करनी है ये देखिए हमारी तीन सलाई हो गई है अब हमारी ये चोथी सलाई है फोर्थ सलाई है तो इसमें भी हम वही करेंगे यानि कि मजेंटा बुनेंगे और वाइट को उतार लेंगे फिर से धागा आगे करेंगे, मजेंटा बुनेंगे और भाइट को उतार लेंगे अगर हम सिंगल कलर की बुनाई डालते हैं, जैसे मैंने ये बनाया है तो हमें किसी फंदे को उतारने की जरूरत नहीं है इसमें हमें सिंगल धागा चलेगा, बहुत सुन्दर लगेगा, यह आप बड़े आराम से तयार कर सकते है यह देखिए, तिस तरह यह हमारा पेटरन तयार हो गया अब हम फिर से चार सलाई भाइट बनाएंगे और फिर ब्लू पेटरन डालेंगे इस तरह हम यह वाला डिजाइब डाल लेंगे जब हमारा, मैं आपको पूरा बता देती हूँ यह हमारा यहां से यहां तक, बिल्कुल नीचे से यहां तक, जब 10 इंच हो जाएगा 10 इंच होने के बाद, हम यहां पर इसमें इसमें हम मुद्धो की घटाई करेंगे यहां हम मुद्धो की घटाई करेंगे, जिसमें हमें 3, 2, 1 ऐसी हमें मुद्धे की घटाई करने है मुद्धे की घटाई करने की बाद, हमें यह 3 इंच बुल लेना है तीन इंच बुनने के बाद अब हमारे पास जैसे आगे 40 फंदे थे 40 फंदों में से हमने 6 फंदे हम यहां घटा देती हैं तो हमारे पास 34 फंदे बचते हैं 34 फंदे में से जब हमने 3 फंदे 3 इंच बुन लिया उसके बाद हम यहां पर हमें यह देखिए यहां पर हमें शोल्डर पर केवल हमें यहां 16 फंदों की जरूरत होती है छोटा बच्चा है हमें 16 रखने है या 18 या आपकी चोईस है अगर हमें यहां 18 रखने है तो यहां हमें 16 फंदे घटाने है 16 इधर घटाने है और 16 फंदे इधर घटाने है दोनों में हम 16-16 घटा लेती हैं यानि कि 16 घटाने के लिए 10 फंदे हम एकदम घटा लेंगे एक साथ घटा लेंगे और उसके बाद जैसे मुढ़ों में घटाया था 3-2-1 दस एकदम घटाएंगे फिर हम 3-2-1 की घटाई करेंगे और इस तरह हम ये वाले फिर साड़े 4 करेंगे कि हम बैक में हमें कोई गला नहीं घटाना है ये देखें बैक में हमें कोई भी गला नहीं घटाना होता फिर हम इन तीनों पीसों को एक साथ लेकर गला बुनते हैं ये देखें आपको दिखाने के लिए मैंने के तयार किया है ये और यहां फिर ये देखिएगा ध इधर हमने यह देखिए, 40 फंदे मैंने बैक से उठाए है, sorry 40 में 35 थे, 36, 36 फंदे मैंने बैक से उठाए है, और 20 फंदे मैंने दोनों साइट से उठाए है, 20 इधर से उठाए थे, sorry 20 और उसके थे पट्टी के थे, यानि कि 22, 22 हमने इधर उठाए हैं और 22 इधर उठाए हैं, यानि कि 44 हमारे आगे हो गए और 36 पीछे, मैंने यहाँ पर 80 फंदे देखिए, इसमें भी मैंने 80 फंदे उठाएते हैं, और 80 फंदों की मैंने फिन नॉर्मल 10 सलाई बुल ली है, उल्टी उल्टी यह 10 सलाई जैसे वाला मैंने बुल लिया है, अब हम आपको बताएंगे कि हमने हुड कैसे तयार किया है, यह देखिए, थोड़ा हम फेस के लिए यहाँ पर इस फेस छोड़ते हैं, यह जो हमारे बटन पट्टी के फंदे हैं, यह वाले, जो हमारे 7 फंदे हैं, हम इसमें से 8 फंदों को घटा देंगे, 2, 4, 6, 8, यह वाले 8 फंदे हम घटा देंगे, जैसे कि आपको इसमें नजर आ रहा है, यह, यहाँ पर हमने 8 फंदे घटा दिये हैं, और घटाने के बाद हमने दो बारा से यह, जैसे हमने यहाँ 7 फंदों की बटन पट्टी बनाई थी, एसे ही 7 फंदों की हम फोर हेड पट्टी बनाएंगे, यह वाले 7 फंदे हम 8 फंदे घटा देते हैं, यह देखिए हम 8 फंदे, एक मैंने घटा लिया है, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 8, और एक आठ ये आठ फंदे मैंने घटा लिए हैं जैसे हमने यहां घटाई गया और आठ फंदे घटाने के बाद ये देखिए ये हमारा फेस का आराम से बच्चे को कैपा जाएगी फिर हम यहां पर साथ फंदे की पट्टी बनाएंगे उल्टी उल्टी और उसके बाद हम बाकी सारे फंदों को नौर्मल बुन लेते हैं यहवाला यह मैंने 8 फंदे घटा दिये हैं अब हम 7 फंदों की, 6 फंदों की यहां पट्टी बनाएंगे उल्टी उल्टी और बाकी पूरी सलाई हम नौर्मल बुन लेंगे नॉर्मल डिजाइन डाल देंगे इधर से भी हम 8 फंदे घटा देंगे 2, 4, 6, 8 8 फंदे हम घटा देंगे और 6 फंदे की हम पट्टी बना देंगे 2, 4, और 6 इन 6 फंदे की हम पट्टी बनाएंगे और बाकि जो ये फंदे हैं हमारे इनमें हम अपना normal design डारेंगे, यह देखिए, इसमें हम पूरा normal design डालेंगे, जब हमारी ये cap एक baby के लिए 6 inch हो जाए, 6 inch की cap हमारी baby को आराम से आजाती है, एक साल तक के बच्चे को देज़ साल को आराम से आजाएगी, फिर हम अपना वही नीचे वाला design डालकर 6 inch बुन ले दोनों साइड हमें यह पट्टी बनानी है पहले हमें दोनों साइड यह आठट फंदे घटानी है और यहां पर हमें इस साइड में यह पट्टी बनानी है फिर हमें यह छे इंच बिल्कुल प्ले बुन लेना है बुनने के बाद जब हम यह छे इंच बुन लेते हैं फिर हमार मैं बताती हूँ कि हमें इसको कैसे ये कैप बनानी है ये देखिए जब ये हमारा पूरा का पूरा चेंच हो जाता है चेंच होने की बाद मैं आपको बता रहे हूँ कैसे करना है जब ये हमारा पूरा चेंच हो जाएगा तो यहाँ पर हमें इन फंदों को आधा कर लेना है ऐ देखिए जैसे कोई भी चीज़ है तो हमें ऐसे अपने फंदों को आधा-धा दोनों सलाई में बराबर डिवाइड कर ले pyramide ये देखिए ऐसे वो फंदे हमारे जादा होंगे लेकिन ये मैं छोटे में बता रही हूँ ऐसे हमें डोनों सलाई में फंदों को आधा-धा कर लेन है और फिर उन सलाईयों को ऐसे मिला देना है ये मैंने दोनों सलाई मिला दी है और तीसरी सलाई लेनी है और तीसरी सलाई से हम इनको घटा देना है यानि कि एक फंदा इस सलाई से लेना है और एक फंदा इस सलाई से दोनों सलाईयों से लेकर बुन लेना है एक फंदा और ए इस सलाहिसं ऐसे लेना है ऐसे और फिर एक फंदे को दूसरे के उपर से उतार देना है फिर से ऐसे ही एक इधर से लेना है एक इधर से और आप इसको भुण लेना है और इस पीछे वाले फंदे को आगे वाले फंदे पर उतार देना है फिर से यही करना है एक फंदा इधर से लेना है एक फंदा इधर से दोनों सलाईयों को बुनना है और यह फंदा उतार देना है हमें यह सारे फंदे ऐसे ही कर लेने है यह हमें पूरा देखे ऐसे हो रहा है और मैं आपको इसमें दिखा देती हूँ, यह देखिए, यह हमारा ऐसे यह, यहाँ पर हमने इस तरह इन फंजों को घटाया हुआ है, जैसे हम शोल्डर घटाते हैं, इस तरह ही आपका बेवी हुड तयार हो जाएगा, बहुत प्यारा, बहुत सिंपल लगेगा, आप यह डिजाइन जरूर तयार कीजिएगा, और बाजू में यहाँ पर, यहाँ, बाजू में यहाँ पर 35 फंदे डाले हैं, और फिर यहाँ पर मैंने हर पाँचवी सलाई में एक एक फंदा बढ़ाया हैं, दस इंच की मैंने बाजू तयार की है उसके बाद मैंने यहाँ पर 3, 2, 1 की घटाई की हैं, यहाँ मैंने बाजू में उपर तक यह 65 फंदे की हैं, 65 फंदे करने के बाद 3, 2, 1 की घटाई की हैं, फिर मैंने सारे फंदे घटा दी हैं, प्लीज मेरी आप से रिक्वेस्ट हैं, कि आप यह वाला डिजैन जरूर तय फिर कियाँ आपको बेवी बहुत सेफ रहेगा और आपको बहुत अच्छा लगेगा अगर आपको कोई पाल डियुकorkर आतारि गया ए यही तो पिरीब पर्लिश अब्रव करते हूं तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास अजाई Thank you. have a nice day